Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज की इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे डायरेक्ट कपड़े पे sabyasachi blouse को बनाना और इसे हम बैकलेस बनाएंगे, स्लीवलेस भी बनाएंगे फ्रेंड्स, 36 साइज का। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे सबसे पहले हम लोग लाइनिंग पे कटिंग करेंगे। इसके लिए हमने लाइनिंग को डबल फोल्ड करके इस तरह से रख लिया है और नीचे से एक लाइन मार के कपड़े को सीधा कर लिया है फ्रेंड्स। अब यहीं से देखिए अपने ब्लाउज की लेंथ लेंगे जो कि 14 इंच है। 1 इंच हमने मार्जिन का प्लस करके 15 इंच ले लिया है। आप अपने अकॉर्डिंग रखिएगा। और शोल्डर देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा पूरा पूरा शोल्डर जितना आ रहा है उसको उसका हाफ करेंगे। तो यहाँ पे 15 इंच शोल्डर है तो हमने उसका हाफ कर लिया है। 7.5 इंच पे मार्क लगा लिया है फ्रेंड्स। अब देखिए हमारा गला जो है 12 इंच का डीप है, इसे हम बैकलेस बैकलेस बनाएंगे। तो हमने देखिए 2.5 इंच अपने शोल्डर से कम कर दिया है। तो अब हमारा शोल्डर डीप नेक के अकॉर्डिंग 5 इंच आ गया है फ्रेंड्स। ये स्लीवलेस ब्लाउज है इसलिए हम आर्म होल भी थोड़ा कम ही रखेंगे। हमने देखिए यहाँ पे 5.5 इंच लिया है, आप 5.25 इंच भी ले सकते हैं अपने मेजरमेंट के अकॉर्डिंग। तो हमने 5.5 इंच ले लिया है शोल्डर को। अब देखिए फ्रेंड्स, चेस्ट हमारी 36 है, उसका चौथाई हमने 9 इंच रखना है। तो जैसे हमने गले को गले के अकॉर्डिंग शोल्डर आर्म होल को कम किया है फ्रेंड, इसी के अकॉर्डिंग हमारा चेस्ट भी कम हो जाएगा। तो देखिए हम जैसे जैसे गला बढ़ाते हैं शोल्डर आर्म होल हमारा कम होता जाता है फ्रेंड्स। और देखिए डीप नेक के अकॉर्डिंग हम अपना चेस्ट भी कम कर देंगे फ्रेंड्स। देख इस टाइप का वीडियो हमने अपने चैनल पे अपलोड किया है कि गले के अकॉर्डिंग अपने शोल्डर आर्म होल और चेस्ट को कैसे कम करते हैं। अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो आप जाके यहाँ पे देख लीजिएगा। देखिए यहाँ पे हमने आ, हमारा चेस्ट जो था 36 इंच का था, हमने उसका चौथाई 9 इंच लगाया था, उसमें से हमने 1 इंच और माइनस कर दिया तो हमारा चेस्ट बैक का जो है 8 इंच का आ गया फ्रेंड। डीप नेक हमारा जो आएगा वो हमारा चेस्ट कवर कर लेगा। तो 2 इंच का हमने इसमें मार्जिन भी रख लिया, मार्जिन अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। कमर देखिए यहाँ पे 29 इंच है फ्रेंड्स, उसका चौथाई हमने लिया 7.25 इंच और 1 इंच टक्स का 2 इंच मार्जिन का लेके इस तरह से हमने लाइन को मार्क कर लिया है। अब देखिए हाफ इंच बाहर की साइड करके हम आर्म होल का शेप देंगे, क्योंकि इसमें शोल्डर हमारा कम है फ्रेंड, इसीलिए हमने बाहर की साइड हाफ इंच लिया है और आर्म होल का शेप दे देना है। तो हमने देखिए यहाँ पे आर्म होल का भी शेप दे दिया है। और अब देखिए फ्रेंड, जहाँ से हमारी टक्स है कमर को वहाँ से हम हाफ करेंगे और इसकी लंबाई हम चार साढ़े चार इंच रखेंगे। अपने अकॉर्डिंग टक्स की लंबाई रख सकते हैं फ्रेंड्स बैक की, जैसे आपका गला हो। और यहाँ पे हम हाफ हाफ इंच की टक्स लगाएंगे। बैक में हम हाफ इंच की टक्स लगाते हैं तो दोनों साइड से मिला के हमारा ये 1 इंच का हो जाता है। और ये डीप नेक का ब्लाउज है फ्रेंड्स, इसलिए हम यहाँ पे हाफ इंच उठाएंगे, इससे हमारे आर्म होल के पास सल नहीं आएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो हमारा शोल्डर आया है, अब इसी शोल्डर में आप अपने शोल्डर की पट्टी को चाहे जितना चौड़ा या पतला रख सकते हैं, आपका गला एकदम परफेक्ट आएगा। तो यहाँ पे हम 2 इंच की शोल्डर पट्टी रखेंगे और बाकी जो हमारा पार्ट बचेगा उसे हम अपने गले में ले लेंगे। शोल्डर पट्टी आप अपने अकॉर्डिंग रख के बाकी बचे हुए पार्ट को आप गले में ले लीजिएगा। तो देखिए गले की लंबाई जो हमारी है ये 12 इंच की है, ये देखिए।
तो हमने यहाँ बारह इंच पे एक मार्क लगा लेना है। नीचे की साइड देखिए आप अपनी ब्रॉडनेस अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। तो हमने नीचे भी तीन इंच ही लिया है, ऊपर भी हमारा गला तीन इंच ही आया है। शोल्डर की पट्टी हमने दो इंच रखी है जो तैयार होकर डेढ़ इंच पे आ जाएगी। और अब देखिए इस पर हम भी शेप देंगे। आप अगर अब शोल्डर को और अधिक रखना चाहते हैं फ्रेंड तो गले को आप डेढ़ या दो भी रख सकते हैं। एकदम परफेक्ट आपका ब्लाउज बनेगा स्लीवलेस डीप नेक के अकॉर्डिंग। और अब देखिए यहाँ पे हम इस तरह से शेप दे देंगे तो ये हमारा जो बैक पार्ट है बैकलेस भी हो जाएगा फ्रेंड। गले के पास हमारा कोई कपड़ा नहीं बचेगा। यहाँ पे हम डोरी लगाएंगे, इसीलिए हम इसको बैकलेस कहते हैं। और अब देखिए अपने फ्रंट पार्ट की मार्किंग करेंगे। sabyasachi का ब्लाउज है, डायरेक्ट कपड़े पे कट करेंगे फ्रेंड्स। तो यहाँ पे देखिए हमने बैक पार्ट को रख करके सेम इसे उतार लेना है, इसकी लेंथ को नहीं बढ़ाना है फ्रेंड्स। जैसा हमारा बैक पार्ट है ऐसे हम उसको उतार लेंगे। ये देखिए तो हमने यहाँ का शेप कट कर दिया था, उस शेप को हमने रख करके मार्क कर लेना है। आप वो मार्क करने के बाद ही शेप की कटिंग करें। तो देखिए मैंने बैक पार्ट को हटा लिया है फ्रेंड्स। स्लीवलेस ब्लाउज है तो हम आर्महोल पे गहराई नहीं देंगे। और देखिए इस तरह से हमने मार्क लगा लेना है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ से अपने टक्स की लेंथ लेंगे। टक्स की लेंथ चेस्ट का चौथाई प्लस एक इंच लेते हैं। तो चेस्ट छत्तीस है, उसका चौथाई नौ इंच आया है और एक इंच हमने प्लस किया, दस इंच पे टक्स पॉइंट को लगाया है और नौ इंच में हमारा गला रहेगा फ्रेंड। इसमें गला थोड़ा बड़ा ही बनता है और गले की जो रियल लेंथ रखेंगे सात इंच की रखेंगे। आप चाहे तो बेल्ट लाइन को भी मार्क कर सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पे बेल्ट लाइन को मार्क नहीं करना है, बेल्ट हम अलग से कट करेंगे। तो हमने सिर्फ टक्स लाइन और गले की लाइन को ही मार्क किया है और लेंथ हमने बढ़ाई नहीं है, जैसे हमारा बैक पार्ट है सेम हमने उतना ही रखा है। और देखिए इस तरह से हमने अपनी टक्स लाइन और गले की लाइन को मार्क कर लेना है। ये दूसरे गले की लाइन है। और ये देखिए जहाँ पे हमने नौ इंच पे गले को मार्क किया था वहाँ ब्रॉडनेस तीन इंच रखेंगे और इस तरह से एक बॉक्स बना लेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स इसमें हम भी शेप देंगे गले का। आप अपने अकॉर्डिंग भी पान या स्वीट हार्ट कोई भी गला दे सकते हैं। ज़्यादातर हम भी गला ही बनाते हैं अपने sabyasachi blouse में और इसका गला थोड़ा ब्रॉड और बड़ा भी होता है फ्रेंड्स। तो देखिए इस तरह से करके हमने शेप दे देना है। अब देखिए जहाँ पे हमारी टक्स पॉइंट है तो हम चेस्ट का दसवां लेते हैं, तो यहाँ पे हमारा थ्री पॉइंट सिक्स इंच आएगा। ये देखिए तो यहाँ पे भी हमारा थ्री पॉइंट सिक्स ही आना चाहिए। तो इसे हमने सीधा मार्क कर लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स तो दोनों लाइन हमारी बराबर होनी चाहिए। अब देखिए इसमें एक इंच की हम टक्स मार्क करेंगे। ये देखिए इसे सीधा मार्क कर लेते हैं और फिर इन दोनों को इस तरह से अच्छी लाइन से मिला देना है फ्रेंड्स। और देखिए इसी पॉइंट से हमारा टक्स बनेगा जो हमारे ब्लाउज में पफ बनाएगा। तो ये देखिए ये हमारा पफ है फ्रेंड्स। अब यहाँ से देखिए जहाँ पे हमारा आर्म होल के पास तैयार मार्क है वहाँ से एक इंच अंदर लेंगे और इस तरह से राउंड शेप देंगे, जैसे हम प्रिंसेस कट का शेप देते हैं। थोड़ा परफेक्ट शेप देना है फ्रेंड राउंड लेते हुए।
आप चाहे तो यहाँ पे हाफ इंच की टक्स लगा सकते हैं। तो हमने बस इसमें सेप दे देना है क्योंकि हम इसे डायरेक्ट कपड़े पे कट कर रहे हैं फ्रेंड्स, तो हमारे मार्जिन में चला जाएगा जो हमारा टक्स रहेगा। और यहाँ पे देखिए हम बेल्ट की मार्किंग करेंगे। तो बेल्ट हम यहाँ पे फ्रेंड्स अपने ब्लाउज के नाप के अकॉर्डिंग रखते हैं। तो हमने यहाँ पे ढाई इंच पे बेल्ट की लाइन को मार्क कर लिया है और यहाँ से लाके इसको हमने इस तरह से मिलाना है। और यहाँ पे देखिए हमने बेल्ट को मार्क कर लिया है फ्रेंड्स, ये हमारा बेल्ट बनेगा। तो अब यहाँ पे देखिए जो हमने टक्स की का पॉइंट लगाया है, यहाँ से अपनी कमर का हम चौथाई लेंगे क्योंकि जब हमारी इसमें यहाँ पे टक्स बन जाएगी तो हमारा कपड़ा छोटा बढ़ जाएगा। तो यहाँ पे हमने मार्जिन लेना है। तो हमने कमर का चौथाई लिया सवा सात इंच और दो इंच मार्जिन का ले लिया है फ्रेंड्स। और जब देख, अब देखिए यहाँ पे जब हम ज्वाइंट करेंगे तो हाफ इंच इसमें भी सिलाई में जाएगा। तो देखिए चेस्ट के पास भी हमने हाफ इंच ले लिया है और इस तरह से मार्क कर लेंगे तो हमारा कपड़ा छोटा नहीं पड़ेगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये हम बेल्ट वाली लाइन को यहाँ पे मिला देंगे और मेजर कर लेंगे कितना आ रहा है। तो यहाँ पे देखिए पौने तीन इंच आ रहा है, यहाँ पे पाँच इंच है। तो हम पाँच और पौने तीन को कहीं पे लिख लेंगे फ्रेंड। पौने तीन इंच यानी two point seven five inch, तीन इंच में पाव इंच कम आ रहा है फ्रेंड। तो यहाँ पे हमने बेल्ट को नोट कर लिया ताकि कटिंग करते समय हमको याद रहे। और मार्किंग के अकॉर्डिंग हम इसकी कटिंग कर लेते हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पे देखिए ये वाला पार्ट हम यहीं से कट करेंगे, हमारे टैक्स का पार्ट होगा फ्रेंड्स। तो पहले हमने ऊपर वाले पार्ट को कट कर लेना है, जहाँ पे हमारा टक्स का पॉइंट है कट लगा लेंगे। तो एक पार्ट हमने कट कर लिया है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे इसको रख के इसको देख लेंगे कि कौन सा हमारा पार्ट टक्स का है, इसको हमको समझना है। तो हमें देखिए ये जो तिरछा हमने मार्क किया है यही इसका टक्स है फ्रेंड्स, इसको हम कट करके अलग कर देंगे। तो इसीलिए हमने जो जब इसको हम यहाँ पे ज्वाइन करेंगे फ्रेंड्स, इसमें जो हमारी सिलाई का मार्जिन जाएगा तो यहाँ पे जो हमने एक इंच टक्स के लिए लिया था वही हमारा मार्जिन हो जाएगा। तो देखिए हमने कट लगा लिया है। और देखिए थोड़ा सा हम यहाँ पे बढ़ा के कपड़े को लेते हैं। सिलाई करते समय अगर हमारा कपड़ा छोटा पड़ जाएगा तो ये इसमें एडजस्ट हो जाएगा फ्रेंड्स। अगर छोटा नहीं पड़ता है तो इतना हम कट करके अलग कर लेंगे। थोड़ा हम कपड़े को बढ़ा कर ही रखते हैं। ये देखिए इस तरह से हमने इसको ज्वाइंट करना है, यहाँ से इस तरह से ज्वाइंट करते हुए ले आएंगे। तो ये देखिए इस तरह से यहाँ पे हमारा जो हमने एक्स्ट्रा लिया है वो ज़्यादा ही है। तो बस हमने समझने के लिए एक्स्ट्रा लिया फ्रेंड। आपको सिलाई करते समय ये ध्यान देना होगा, हम आप ध्यान से देखिएगा, हम सिलाई करते समय हम ये समझ लेंगे कि हमने इसको ज़्यादा क्यों लिया है।
और देखिए फ्रेंड, ये जो हमारा कपड़ा बचा है, आप छोटी स्लीव इसमें से आराम से कट कर सकते हैं। और यहाँ पे जो कपड़ा इतना आ रहा है, आप चाहे तो इसमें एल्बो स्लीव भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे 80 सेंटीमीटर की लाइनिंग में हमारी एल्बो स्लीव या छोटी स्लीव दोनों हो जाएगी, क्योंकि ब्लाउज हमारा स्लीवलेस है। तो हमने यहाँ पे स्लीव लगानी नहीं है, तो हम यहाँ पे देखिए बेल्ट की मार्किंग कर लेते हैं। तो देखिए हमने बेल्ट के लिए कपड़े को डबल फोल्ड किया है, एक इंच मार्जिन का पहले ले लेना है। और फिर अब देखिए ये जो हमने मेजरमेंट लिया था, नोट किया था फ्रेंड बेल्ट को, उसे कट करेंगे। तो इससे पहले देखिए हमने कमर का चौथाई लेना है और दो इंच मार्जिन का लेके लाइन को पहले मार्क कर लेंगे। ये देखिए अब यहाँ पे देखिए इस साइड हमारा बंद वाला पार्ट है फ्रेंड, यहाँ पे हमने पाँच इंच लेना है और ये जो लाइन है यहाँ पे हमने पौने तीन इंच लेना है, two point seven five inch पे। और इस तरह से देखिए हमने शेप को मिला देना है। और जहाँ से हमारे तैयार और कटिंग का पार्ट है यहाँ पे हम सीधा रखेंगे। देखिए यहाँ पे हमारा पाँच इंच है, यहाँ पे two point seven five inch है। तो हमने इस तरह से मार्क करके कटिंग को कर लेना है। ये देखिए फ्रेंड, हमने बेल्ट को भी कट कर लिया है। तो यहाँ पे हमारी कटिंग कंप्लीट हो गई फ्रेंड। तो देखिए हम अपने बैक और फ्रंट के शोल्डर को डाउन करेंगे। इसमें हमने शोल्डर को डाउन नहीं किया था, तो इस तरह से हम हाफ इंच डाउन कर लेंगे, क्योंकि ये हमारा ब्लाउज जो है डीप नेक का है, तो हमने गले की साइड इसको डाउन किया है हाफ इंच पे। तो इससे क्या होता है फ्रेंड कि शोल्डर गिरता नहीं है और इसे हम कट कर लेंगे। और अब देखिए फ्रेंड हमने बैक पार्ट के गले को कट कर लेते हैं। जहाँ पे हमारा गला है वहाँ पे हम कट लगा लेंगे और हाफ इंच की पट्टी हम ऊपर की साइड छोड़ देंगे फ्रेंड, इससे गला पलटने में आसानी रहती है। और गले के शेप के अकॉर्डिंग इसको हमने कट कर लेना है। और बैक पार्ट को देखिए फ्रेंड, यहाँ पे जो हमने हाफ इंच ऊपर की साइड उठाया था इसे हमने कट नहीं किया था, अब कट कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमने कटिंग कंप्लीट कर ली है। अब सारे पार्ट को इसी तरह से रख के हम आ, कपड़े पे भी कट कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने कटिंग कंप्लीट कर ली है। अब सिलाई हम इसकी अगले वीडियो में देखेंगे। तो फ्रेंड्स आप वीडियो को देखिएगा ज़रूर, क्योंकि इस ब्लाउज को हम एक नया लुक देने वाले हैं। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर भी कर लीजिएगा फ्रेंड्स। चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.